हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आज आपकी इंग्लिश की ऑनलाइन क्लास है और इंग्लिश में अपन चैप्टर नंबर वन पढ़ेंगे और आपकी नई बुक्स स्कूल में आ गई हैं, तो आप स्कूल में आके अपनी नई बुक्स का सेट परचेज़ कर सकते हैं, जिससे आपको पढ़ने में आसानी रहेगी। और चैप्टर नंबर वन है इंग्लिश रीडर का, तो वो अपन पढ़ेंगे, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट स्टडी वो reading English chapter number one.
तो बच्चों आपकी इंग्लिश रीडर की बुक बुक कुछ ऐसी है, wonder English reader chapter two, ठीक है। तो ऐसी आपकी कुछ बुक है, ठीक है। तो ये अपन आप पढ़ेंगे, इसका चैप्टर नंबर वन ओपन करता हूँ मैं। चलिए बच्चों, तो ये है हमारा chapter number one, tit for tat. Tit for tat मतलब जैसे को तैसा, जैसे को तैसा, इसका हिंदी होती है, ठीक है। तो इस कहानी में क्या अपन पढ़ते हैं, इट वॉज मंडे मॉर्निंग, यानी सोमवार मॉर्निंग मतलब सुबह का समय था। Mister Sharma was sitting in his room and looking out of the window. Mister Sharma sitting मतलब बैठे थे अपने रूम में और looking out of the window यानी खिड़की के बाहर देख रहे थे। विंडो मतलब खिड़की, लुकिंग आउट मतलब बाहर देखना। He saw a boy at the other side of the street. अब खिड़की के बाहर जब वो देख रहे थे तो स्ट्रीट मतलब रोड, सामने रोड थी, तो रोड के दूसरी साइड उन्होंने एक लड़के को देखा। ही सॉ ए बॉय यानी एक लड़के को देखा, other side of the street यानी, अ, दूसरी तरफ, ठीक है, रोड के। The boy had a school bag hanging from his soldier shoulder shoulder sorry the boy जो लड़का वो देखा उसके पीछे शोल्डर पे, कंधों पे एक स्कूल बैग लटका हुआ था, यानी ऑब्वियसली बात है बच्चा कहाँ जा रहा होगा, स्कूल जा रहा होगा, ठीक है। He took some biscuits and buns out of his bag and began to eat them. तो बच्चा जब स्कूल जा रहा था तो अचानक से उसने सम बिस्किट्स यानी कुछ बिस्किट्स बाहर निकाले एंड बंस आउट। बिस्किट और बन मतलब बन एक तरह का केक होता है, ठीक है, ऐसे स्पॉन्जी सा केक जैसा होता है, ब्रेड जैसा, ठीक है। तो उसने कुछ बिस्किट्स और बंस बाहर निकाले, टुक आउट का मतलब था बाहर निकालना, ऑफ his bag अपने बैग में से, and began to eat them और उनको खाने लगा, ठीक है। देखो ये वाला है, ये मिस्टर शर्मा है जो अपनी विंडो से बाहर देख रहे हैं इस बच्चे को, इसने अपने बैग में से निकाला और खाने लगा, ठीक है, बंस और biscuit. In the street there was a little dog also. अब क्योंकि वहीं पे रोड पे एक छोटा सा कुत्ता भी था, वो भी मिस्टर शर्मा ने देखा। It saw the boy eating biscuits and bread, और उस कुत्ते ने सॉ मतलब देखा लड़के को क्या खाते हुए, बिस्किट एंड ब्रेड खाते हुए, ब्रेड मतलब वो बन हो गया।
The boy showed his biscuits to the dog and said in a kind tone, come here good pup, come here good dog, do you want to eat these biscuits. तो बॉय ने क्या किया, वो बिस्किट शोड मतलब दिखाए, किसको, डॉग को दिखाए, and said in kind tone, और एकदम प्यार भरी आवाज़ में, काइंड टोन मतलब एकदम प्यारी सी आवाज़ में बोला, come here good pup. Pup मतलब कुत्ते का बच्चा, क्योंकि वो कुत्ते का बच्चा था तो कुत्ते के बच्चे को पप बोलते हैं। तो हे अच्छे कुत्ते के बच्चे यहाँ, ब-, बच्चे यहाँ पे आओ, हे अच्छे डॉग मतलब कम हेयर गुड डॉग, अच्छे मतलब कुत्ते को बोलता है कि अच्छे कुत्ते, प्यारे से कुत्ते यहाँ पे आओ, क्या तुम इन बिस्किट्स को खाना चाहते हो, उसने बच्चे ने कुत्ते से पूछा। The dog saw the boy, it was very hungry. तो कुत्ते ने बच्चे को देखा, ठीक है, और कुत्ते को बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। हंग्री मतलब बहुत ज़्यादा भूख लगना, तो वो बहुत ज़्यादा भूखा था। Seeing the biscuits his hunger raised much and more. और बिस्किट्स को देखते हुए, सीइंग द बिस्किट्स मतलब बिस्किट्स को देखने में, वो पहले से ही बहुत भूखा था, तो बिस्किट्स को देखने के बाद उसकी हंगर यानी उसकी भूख रेज्ड मतलब बढ़ गई, मच एंड मोर बहुत ज़्यादा बढ़ गई। It went to the boy and began to wag its tail lovingly. अब वो लड़के के पास गया, वेंट मतलब गया, किसके पास, लड़के के पास, कुत्ता पास में, और बिगेन टू वैग, वैग मतलब अपनी हिलाने लगा, इट्स टेल, टेल मतलब पूंछ हिलाने लगा, लविंगली एकदम प्यार से लाड में आके उसके पास जाके अपनी पूंछ हिलाने लगा ताकि वो बच्चा उसे बिस्किट या ब्रेड दे दे और उसकी भूख मिट जाए। But the boy didn't give the little pup any biscuit, लेकिन बच्चे ने नहीं दिए कोई भी बिस्किट, एक भी बिस्किट नहीं दिया किसको, उस लिटिल पप को यानी छोटे से कुत्ते के बच्चे को। Instead of giving the pup any bread, he gave the poor animal a hard kick on the belly. और पप को ब्रेड देने के बजाय, यानी उस कुत्ते के बच्चे को ब्रेड देने के बजाय, उसने लड़के ने क्या किया, पुअर एनिमल, ये बेचारा छोटा सा प्यारा सा कुत्ता था, उसके पीछे, पीछे के हिस्से पर, अ, बेली मतलब पेट, सॉरी बेली पे, पेट पे एक जोर से लात मारी, हार्ड किक मतलब लात मारी। देखो आप फोटो में देख सकते हो बच्चा कुत्ते के पेट पे लात मार रहा है, तो ऐसे लात मारी, यानी पहले तो प्यार से बुला लिया भाई ले बिस्किट खा ले, और फिर जैसे आया तो उसके लात मार दी। The little pup yelped in pain and ran away. तो जो छोटा सा कुत्ता था, येल्प्ड मतलब एकदम चिल्लाया, उसके मुंह से आवाज़ आई दर्द के मारे, और फिर वहाँ से डर के मारे भाग गया। ठीक है। After doing this the boy laughed very cruelly, और ऐसा करने के बाद वो जो नटखट शरारती बच्चा था वो हंसने लगा, क्रूली एकदम, अ, घृणतापूर्वक, एकदम दुष्टता से हंसने लगा, जैसे उसने कोई महान काम कर लिया हो, जबकि उसने बहुत गलत काम किया है बच्चों कि कुत्ते को पहले बिस्किट के लिए बुला लिया, फिर लात मार के भगा दिया। How cruel this boy is, कितना दुष्ट बच्चा है ये, क्रूअल मतलब दुष्ट, ये बच्चा है। Said Mister Sharma to himself, तो खिड़की से देख रहे मिस्टर शर्मा ने बोला देखो कितना दुष्ट बच्चा है। I must teach him a lesson, मुझे इसको ज़रूर सबक सिखाना पड़ेगा। लेसन मतलब अभी यहाँ पे सबक है कि एक सबक सिखाना पड़ेगा जिससे ये जानवरों की ऐसी खिल्ली ना उड़ाए, उनकी लात ना मारे, उन, लात ना मारे, उनका मजाक ना उड़ाए। Mister Sharma came out of his house and had a hundred rupee note on one hand and a stick on the other. अब मिस्टर शर्मा घर के बाहर आ गए और एक हंड्रेड रुपी नोट यानी सौ रुपये का नोट एक हाथ में ले लिए, पकड़ लिया, और स्टिक यानी एक छड़ी यानी एक डंडा दूसरे हाथ में लेकर बाहर आ गए। एक हाथ में सौ रुपये का नोट और दूसरे हाथ में डंडा। Look here good boy, he said, do you want this hundred rupee note. यहाँ पे देखो हे अच्छे बच्चे, अच्छे बच्चे, यहाँ पे देखो उसकी तरफ यानी उस लड़के को आवाज़ लगाई बाहर आने के बाद और कहा क्या तुमको ये सौ रुपये का नोट चाहिए? ठीक है, तो ये कहा। अब देखो बच्चों हमारा पहला पार्ट यहीं तक था, आज अपन यहीं पे रोकते हैं, ठीक है, और इसका आगे की कहानी मैं आपको अगले पार्ट में पढ़ाऊंगा। मुझे उम्मीद है कि आपको पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। मतलब जहाँ तक मैंने पढ़ाया तो इसको आपके जो चैप्टर का पीडीएफ आपको दे देंगे अपन, जिन बच्चों के पास बुक्स नहीं है तो इस चैप्टर को यहाँ से एक बार वापस अपनी लैंग्वेज में आप सब रीड करेंगे ज़ोर ज़ोर से, आवाज़ आनी चाहिए घर में, ठीक है, या आप रीडिंग लगा रहे हो, रीडिंग लगानी है और आगे के लेसन को भी पढ़ना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, have a nice day.